हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका एक और वीडियो में। इसमें यार बात करने जा रहे हैं हम डेटा मैनिपुलेशन के बारे में। अब तक यार डेटा इंपोर्ट कर चुके हैं हम, डेटा क्लीनिंग वगैरह भी कर चुके हैं यार। अब क्या करेंगे ना, उस डेटा का यूज़ करके हम कुछ नए चीज़ें बनाएंगे, जैसे यार कैलकुलेट करेंगे कुछ चीज़ें, उसका यूज़ करके सम वगैरह निकालेंगे यार। उससे क्या है ना, हम जैसा विजुअलाइज हम कराना चाहते हैं ना, वो चीज़ों को दिखाने के लिए हमें थोड़ा सा छेड़खानी करनी पड़ेगी अपने डेटा सेट के साथ। जो भी डेटा है हमारे पास, तो उसको एडजस्ट करेंगे, मैनिपुलेट करेंगे, कभी कहीं कुछ ऊपर नीचे करेंगे, नए कॉलम्स बना सकते हैं या फिर कुछ चीज़ कैलकुलेट करेंगे। तो ये सब करेंगे यार डेटा मैनिपुलेशन में, ठीक है। तो यार इस वीडियो में यार हम करने जा रहे हैं मेजर्स जो होता है। मेजर्स यार क्या होता है ना, मेजर्स कुछ नहीं होता, बस यार एक वेरिएबल कह लेते हैं, ठीक है, या फिर एक कैलकुलेशन, ठीक है, जिसमें हम कुछ चीज़ कैलकुलेट करके रख रहे हैं। मान लो कि यार हम क्या निकालना है, किसी रो कॉलम का पूरे का सम निकालना है, या काउंट हो गया, या फिर मैक्स या मिन हो गया, ठीक है, मैक्स मिन निकाल सकते हैं, एवरेज हो गया। तो पूरे कॉलम का एवरेज निकालेंगे तो कोई एक वैल्यू आएगी, तो यार वो एक वैल्यू ऐसे ही इसी में स्टोर होती है, ठीक है, एक वेरिएबल में स्टोर होगी। इसी चीज़ को measure कहते हैं, कोई चीज़ कैलकुलेट करना जिसकी सिंगल वैल्यू हो, ठीक है। पूरे कॉलम वॉलम के लिए कॉलम कैलकुलेट नहीं कर रहे हम, सिंगल एक वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो उसको मेजर्स कहते हैं। तो जो कैलकुलेट करते हैं ना यार, जो हम फॉर्मूला लिखेंगे कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है, ये लिख देंगे मैक्स कीवर्ड या कुछ भी यूज़ करेंगे। तो यार जो लैंग्वेज हम लिखते हैं उसको डैक्स लैंग्वेज कहते हैं, ठीक है। डैक्स लैंग्वेज आगे हम काफ़ी जानेंगे। यार मैंने बोला था ये GUI है, कुछ coding नहीं जानने की ज़रूरत है, लेकिन यार डैक्स लैंग्वेज जैसे वो नहीं होता यार, एक्सेल हम करे होगा सबने, बेसिक तो किया ही होगा यार स्कूल में भी, तो उसमें फार्मूला बार में फार्मूला लिख देते थे equal to E1 E2 cell, तो सिमिलर वैसा ही है, इसमें भी एक फार्मूला बार टाइप का है, उसमें जो तुम लिख दो यार वो कहलाती है डैक्स लैंग्वेज। इसका फुल फॉर्म है यार डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन, ठीक है, एक्सप्रेशन देखा वही है, इक्वल टू करके लिख देते हैं फॉर्मूला टाइप, वही इसको डैक्स लैंग्वेज कहते हैं। तो जो हम लिखेंगे ना measure कैलकुलेट करने का तरीका, वो डैक्स लैंग्वेज में होगा, बहुत ही आसान है और इसमें इंटेलिजेंस भी है, तो आपको पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, ड्रॉप डाउन में आ जाएगा सजेशन। और बात आती है ये बेसिक चीज़ें, सम, काउंट, मैक्स, मिन, ये सब कैलकुलेट करेंगे और एक वेरिएबल में स्टोर करेंगे, तो कैसे करते हैं उसको ही measure कहते हैं, ठीक है। अब चलो देख लेते हैं यार कैसे करेंगे हम। powerbi में आ जाता हूँ मैं, और ये डेटा लोड हो रहा है इसमें, ठीक है। तो यार ये टेबल हमने सब इंपोर्ट कर रखा था। तो यार देखो यार इसमें सबका डेटा है, तो मैं कैसे फ़िल्टर करना है मैंने तो बताया ही था कि हटाना है। तो मैं क्या कर रहा हूँ ना, किसी एक पर्टिकुलर कॉइन का मान लेते हैं यार बिटकॉइन का, मैं क्या करूँगा ना, अब तक का मैक्स वैल्यू कैलकुलेट करूँगा कि अब तक कितना इसने मैक्स वैल्यू अचीव किया अपने पूरे लाइफ स्पैन में, जितना हमारे पास डेटा है उसमें बेसिकली, ठीक है। तो यार देखो यार हाई के जो वैल्यू है ना यहाँ पर है, तो हाई का भी अगर मैं हाईएस्ट निकालूँ, हाई कॉलम का, ये तो पर डे का हाई है, तो अगर इसमें जो हाईएस्ट होगा वही होगा मेरा आंसर कि अब तक मैं हाईएस्ट वैल्यू क्या अचीव करी है, तो ये मेरे को करना है। तो मैं गया होम पे, यहाँ क्या क्या न्यू measure, ठीक है। अब जो यहाँ पे मैं लिखूंगा ना, ये देखो आ गया measure इक्वल टू ये। अभी मैं कुछ भी लिख दूँ ना, वही हुआ अपना डैक्स फॉर्मूला कह लो या डैक्स लैंग्वेज है, मैंने कोड कर दिया कह लो, ठीक है। तो ये कुछ नहीं है, measure जो था ना मैंने हटा दिया, उसका नाम, अब वेरिएबल का नाम क्या रखूँ मैं कि यार जो कैलकुलेट करके जो आंसर आएगा उसको मैं क्या कहूँगा, तो उसको मैंने कर दिया हाईएस्ट, हाईएस्ट ही रख देते हैं उसका नाम, ठीक है। अब कैसे निकालना है यार, क्या करना है मेरे को, अब कीवर्ड्स होते हैं यार, ये याद करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं, जनरल थोड़ा दिमाग लगा लेने तो गूगल कर लो किस चीज़ का क्या कीवर्ड है। मल्टीपल 200 से ऊपर मैथ्स फंक्शन है इसमें, तो मैक्सिमाइज करने के लिए यार मैक्स कीवर्ड होता है, ठीक है। तो मैक्स निकाल रहा हूँ मैं, ठीक है। अब क्या करना है यार, अब टेबल और उस कॉलम को स्पेसिफाई करना है। तो टेबल का नाम देखो यार, कलेक्शन में मेरा क्या है, हाई है, तो मैं लिखना शुरू करता हूँ कलेक्शन। कलेक्शन में आ गया, कलेक्शन में जो आगे का नाम है ना वो टेबल का नाम है, और जो स्क्वायर ब्रैकेट में है ना वो कॉलम का नाम है स्क्वायर ब्रैकेट्स में, ठीक है, याद रखना ये। तो यार ये हाई है ना, यही वाले का तो मुझे हाईएस्ट निकालना है, मैक्स निकालना है, तो मैंने क्लिक कर दिया। अब कर देते हैं अपना ये बंद, दबा दो एंटर, ये कैलकुलेट करेगा, कर लिया इसने। ये देखो यहाँ पे एक नया चीज़ ऐड हो गया, measure, ठीक है, ये इसका नाम हाईएस्ट है। अब क्या करता हूँ यार, मैं चला जाता हूँ ये रिपोर्ट में, इसको विजुअलाइज कैसे करना है, मतलब क्या वैल्यू है, एक कार्ड ले लेते हैं यार। ये जितने भी visualisation है सारे टेक्निक्स में बताऊंगा, हर चीज़ का एक एक का यूज़ करेंगे, कौन सा कहाँ यूज़ करते हैं उसकी थ्योरी भी जानेंगे, कौन सा कहाँ सही रहेगा, तो सब आगे की वीडियो में। अभी बस एक कार्ड चाहिए ना, वो सिंगल वैल्यू रिप्रेजेंट करती है, उसको मैंने यूज़ कर लिया। अब ये हाईएस्ट को यहाँ से ड्रैग करके फील्ड्स में ड्रॉप कर दिया। सर इसने बताया 64.86K, ठीक है, ये इसकी हाईएस्ट वैल्यू गई है अब तक। सर इसको डबल वेरीफाई पता है कैसे कर सकते हैं, मैं क्या करूँगा, इसको मैं डिसेंडिंग में सॉर्ट कर देता हूँ, ठीक है। सबसे बड़ा जो होगा ऊपर आ जाएगा, 64.86K है, और ये भी वही है। तो यार देखा, तो यही चीज़ निकाली है, पता वही इसी को measure कहते हैं, उस तरीके से हमने निकाला। और ऐसे ही हम कुछ भी कैलकुलेट कर सकते हैं, रो का मिन एवरेज निकाल लेते हैं। चलो एवरेज के लिए देख लेते हैं यार फॉर्मूला क्या है। तो मैं फिर होम पे जाता हूँ, न्यू measure डालता हूँ, न्यू measure में देखूंगा, इसको बोल देते हैं यार अब एवरेज, ठीक है। एवरेज किसका, हाई वाले कॉलम का है ना, कि अब तक जितने भी हाई गए हैं उसका एवरेज कर लेते हैं। तो एवरेज मार्केट कैप निकाल देते हैं, ठीक है, एवरेज मार्केट कैपिटलाइजेशन, ठीक है। तो इसमें क्या करूँगा यार, कीवर्ड क्या होगा, एवरेज या कुछ होगा, एवरेज है, मैं AVG सोच रहा था, एवरेज है, दबा दिया। अब क्या करना है, मार्केट कैप का एवरेज निकालना है, कर दिया, ब्रैकेट बंद करो, एंटर दबा दो, कैलकुलेट करो करो, हो गया। तो ये आ गया एक, इसको भी वैसे ही कार्ड बना के विजुलाइज कर देते हैं। कार्ड बनाया मैंने यहाँ पे, ये नया कार्ड, और इसमें डाल देता हूँ मैं एवरेज, तो यार ये इसका एवरेज है 29.51 बिलियन कुछ होगा एवरेज, ठीक है। ऐसा ही एवरेज आएगा। ऐसे ही मैं मिन मैक्स सब निकाल सकता हूँ, सम निकाल सकता हूँ अब तक का कितना है। इस चीज़ का सम निकाल के देखते हैं यार, यहाँ पे कोई डेटा नहीं है जिसका सम निकालें। तो और टेबल में देखते हैं शीट 1 क्या है अपनी, शीट 1 यार चलो यार मैं इसमें क्या करता हूँ ना, कितने टोटल बंदे हैं ना काउंट कर लेता हूँ, ठीक है। एक measure है जो बंदे काउंट करता है, तो क्या करूँ, या फिर ऐसा कर लेता हूँ यार कि हाँ काउंट ही कर लेते हैं। चलो इसके बाद कुछ और भी करके दिखाऊंगा। Count is equal to count count rows, ठीक है। तो यार ये क्या करेगा ना, अब इस टेबल का नाम दे दूंगा ना, इस टेबल के सारे रोज़ बता देगा। तो टेबल का नाम क्या है यार, इस टेबल का नाम है शीट 1। यार इसमें टेबल का नाम डाल दीजिए, ठीक है। तो यार ये काउंट में काउंट रोज़ आ जाएगा। ये काउंट आ गया, इसको भी डिस्प्ले करा देते हैं, एक नया कार्ड लेके डिस्प्ले करा देते हैं, या फिर इसी कार्ड पे भी हम ओवरराइट कर सकते हैं। ये कार्ड ले लिया एक, और इसमें क्या डाल दिया, काउंट, ठीक है, 62। तो कुल मिला के क्लास में कितने बच्चे हैं, 62 बच्चे हैं, ठीक है। अब यार मैं देखता हूँ यार मैं क्या करूँगा ना, और ये जो मैंने measure कैलकुलेट किया है ना, ये अगर मैं कॉलम में चेंजेस करूँ ना तो वो अपने आप चेंजेस होते रहेंगे, ठीक है। वो एक तरह से रियल टाइम है। मैं थोड़ा सा भी ऊपर नीचे कुछ करूँ यहाँ पर तो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा। देखो यार ये 62 काउंट है, इसको ध्यान रखो। अब क्या करूँगा ना मैं यार, दो चार बंदे उड़ा दूंगा, ठीक है। जो जो जिनका जिनका डेटा नहीं है ना इस कॉलम में NA NA, तो उसको मैं उड़ा दूंगा। तो करने के लिए यार क्या करते हैं, ये कर देते हैं डी सिलेक्ट, ओके कर दिया। सर बंदे कुछ कम हो गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ आके इसको रिफ्रेश करके, दिल्ली में डेटा कहाँ छेड़खानी होती है, पावर क्वेरी एडिटर में होती है, ठीक है। ये तो मैंने यहाँ पे बस फिल्टर लगा दिया है, तो यहाँ पर ये है। तो यार मैं क्या करता हूँ यार, पावर क्वेरी एडिटर में जाता हूँ। ध्यान से देखना अभी कैसे अपडेट नहीं हुआ, एक्चुअली में बस हाइड किया गया है। अगर मैं इसको डीसिलेक्ट कर दूँ तो वापस आ जाएगा तुरंत, ठीक है, आने वाले। तो यहाँ से तो नहीं हुआ, ठीक है। तो यार एक चीज़ मैं जो बता रहा था कि क्या पावर क्वेरी एडिटर मेरा बंद हो गया। तो यार जो हमने ये कैलकुलेट कर रखा है ना, ये एवरेज और ये सब एक्चुअली में ये गलत है। कैसे? तो यार मैंने क्या बोला, डेटा के साथ एक्चुअल छेड़खानी करने के लिए पावर क्वेरी एडिटर चाहिए। यहाँ तो बस फिल्टर लगे हुए थे, तो जो मैंने ये कलेक्शन पे लगाया था फिल्टर उससे सिर्फ इसने दिखाया मुझे बिटकॉइन का, एक्चुअली में बाकी इसने बस छुपा दिए हैं। बट मैं जब measure से कैलकुलेट करता हूँ ना, वो पूरे एक्चुअल उस पर कैलकुलेट करता है, पूरे एक्चुअल डेटा पे, जो कि यहाँ पूरा होगा। अभी मैं अगर इसको बस फिल्टर हटा दूँ तो पूरा आ जाएगा, ठीक है, पूरे का दिखा देगा। ऐसा सीन है, ठीक है। अभी देखो मान लो कि मैं लो दिखाता हूँ आपको, फिर बिटकॉइन सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, सिर्फ बिटकॉइन, और अभी मैं दिखाता हूँ गलत क्या, आंसर सही कैसे आ रहा था हाई का। एवरेज तो चलो हम मार्केट कैप चेक कर नहीं सकते इसीलिए वो कर दिया। अब मैं एक नया measure बना रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ बिटकॉइन का कर रहे हैं हम। नया measure क्या बनाता हूँ, नया measure बना दिया मैंने लोएस्ट, ठीक है, और इसमें क्या कर दिया मिन ऑफ क्या अपना जो ये कलेक्शन है इसमें लो का, ठीक है। ये तो समझ आ गया, कलेक्शन टेबल के लो जो कॉलम होगा उसका लोएस्ट कैलकुलेट करना है, उसका मिन कैलकुलेट करना है, आ जाना चाहिए। कैलकुलेट हो गया। तो यार चेक मैं अभी दिखाऊंगा क्या वैल्यू है, बट चेक करने के लिए क्या करेंगे, इसको मैं अगर असेंडिंग में ऑर्डर में कर लगा दूं, ठीक है, इसको लगा दिया मैंने असेंडिंग ऑर्डर में, सॉर्ट असेंडिंग, तो वैल्यू देखो 65 पॉइंट समथिंग है, ठीक है, ये इसकी अब तक की लोएस्ट वैल्यू गई है। बट अगर ऐसा करूँ, एक कार्ड लूँ और इसमें मैं क्या करूँ, ये था ना अपना लोएस्ट, डाल दिया, देखो इसको वैल्यू 7.93 आ रही है। यहाँ पे तो ये सही आ गया था, तो यार ये लकीली आ गया था। कायदे से क्या है ना, बिटकॉइन सबसे महंगा है ना, इसीलिए हाईएस्ट में भी हाईएस्ट है, बाकी सात से भी कंपेयर करके हाईएस्ट आ रहा है, इसीलिए आ गया था। और एवरेज तो हम कैलकुलेट नहीं कर पाए इसीलिए, बट लोएस्ट देखो कुछ और आ रहा है, बट कायदे से क्या आना चाहिए, बिटकॉइन का लोएस्ट तो 65 है, तो वो क्यों नहीं आ रहा। तो ये जो मैंने फिल्टर लगा रखा है ना, ये यार ये बस दिखाने के लिए मेरे को छुपा दिए हैं, बाकी एक्चुअली में वो वहीं एग्जिस्ट करता है, टेबल से उड़े नहीं है। तो यार टेबल से उड़ाने के लिए मैं क्या करूँगा ना यार, ये ट्रांसफॉर्म डेटा में जाना पड़ेगा, इससे खुलेगा पावर क्वेरी एडिटर जो कि होता है बहुत पावरफुल। तो यार यहाँ पर देखो, यहाँ पे आ गया। अब मैं यहाँ पर लगाऊँ फिल्टर, कुछ कलेक्शन पे लगाऊँ मैं फिल्टर, या फिर नहीं तो चलो कलेक्शन को यार कॉपी कर लेते हैं। राइट क्लिक किया, डुप्लीकेट पे क्लिक किया तो एक और उसकी कॉपी बन जाएगी। अब कॉपी के साथ छेड़खानी करूँगा, फिर मैं आपको दिखाऊंगा क्या फ़र्क आया। तो इसमें क्या करूँगा ना, सिलेक्ट कर लूँगा सिर्फ, इसमें क्या और भी डेटा होगा, फिर बिटकॉइन का सिलेक्ट कर लेंगे हम। बिटकॉइन किधर है, ये रहा, ओके लगा दिया, ये सिलेक्ट हो गया। अब क्या करूँगा ना मैं, बिटकॉइन का हो गया इधर सिलेक्ट, अब मैं कर देता हूँ, या फिर यहीं पे छेड़खानी कर देता है ये टेबल में, फिर फार्मूला नहीं चेंज करना पड़ेगा। लोड मोर किया और यहाँ सिर्फ सिलेक्ट कर दिया बिटकॉइन। अब इसमें सब बिटकॉइन का डेटा रह गया, ठीक है। और ये कलेक्शन में सारे का डेटा रख लेते हैं, हमने जो डुप्लीकेट बताया था ना उसमें हम सारा डेटा रख लेते हैं ताकि सब डेटा इंटैक्ट रहे, ठीक है। सिलेक्ट ऑल कर दिया तो सारा डेटा यहाँ हमने सेव कर लिया और हम इस टेबल से बाकी डिलीट करने जा रहे हैं। यहाँ मैंने उड़ा दिया। अब क्या करता हूँ मैं, इसको कर देता हूँ अप्लाई।
ठीक है। अप्लाई किया तो वो वहाँ जाने लगेगा डेटा अपने powerbi desktop में। powerbi desktop में आ गए। अब देखते हैं यार क्या चेंजेस आए होंगे, इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं। अब मैं आता हूँ लोएस्ट में। अब देखो यार हाईएस्ट कितना गया 64.86, लोएस्ट कितना है 65.53। क्योंकि यार मैंने क्या किया, ये देखो इसको राउंड ऑफ कर दिया गया है। मैंने पता क्या किया, पावर क्वेरी में जाके जब एडिट कर दिया ना कि यार मेरे को सिर्फ बिटकॉइन चाहिए, तो उसने टेबल को ही ऐसा चेंज कर दिया कि जो powerbi को जो टेबल मिली है ना उसमें बिटकॉइन का ही डेटा है सिर्फ। यहाँ पे अगर मैं छेड़खानी कर रहा था powerbi desktop में, तब वो बस हाइड कर रहा था। तो जब मैं measure से कैलकुलेट कर रहा था तो measure पूरे का कर रहा था, एक्चुअली में तो डेटा पूरा था मेरे पास, बिटकॉइन, डॉजकॉइन, BTC सब था, उसके हिसाब से वो निकाल रहा था हाईएस्ट लोएस्ट एवरेज। बट अब मैंने क्या किया ना, पावर क्वेरी में गया और डेटा को वहीं यहाँ जो इनपुट देता है ना जो चीज़, वहीं पे छेड़खानी कर दी, वहीं पे काट दिया कि यार बस बिटकॉइन का डेटा चाहिए, तो जो कॉलम कलेक्शन जो टेबल है ना उसमें सिर्फ बिटकॉइन का डेटा है। तो अब यहाँ पे बिटकॉइन है, तो मेरे जो measure के फॉर्मूले थे मैंने कलेक्शन टेबल के लिए लिख रखे थे, तो कलेक्शन में जैसे डेटा चेंज हो गया तो measure अपने आप चेंज हो गए। यही खास बात है, measure रिकैलकुलेट होते रहते हैं। आप डेटा चेंज करो, एक नया कॉलम भी ऐड कर दो तो यार एवरेज वेवरेज चेंज होगा ना, तो ये ऑटोमेटिकली एवरेज चेंज कर देता है। सेम यार ये जो अपना क्या था स्टूडेंट काउंट वाला था ना यार, स्टूडेंट काउंट में भी 62 पे फंस गया था, वो चेंज नहीं हुआ शीट 1, तो उसको भी यार चलते हैं। पावर क्वेरी तो खोल रखी थी मैंने, पावर क्वेरी में आते हैं, शीट 1 पे चलते हैं। शीट 1 में अब मैं क्या करूँगा यार, जो 18 को नहीं आया ना उसका नाम ही काट दूंगा। 18 तारीख को क्या था ना, फीस देने की बारी थी, जो फीस देने के दिन एबसेंट हो गया वो गया, उसका नाम काट देता हूँ। यार मैंने अपडेट कर दिया, ठीक है, तो यहाँ कर दिया। अब यहाँ कर देते हैं क्लोज एंड अप्लाई। तो पहले याद रखना 62 बंदे थे, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही चेंज अप्लाई होगा, हो गया मेरे भाई, हो गया। तो यार यहाँ आते हैं, देखते हैं कितने बंदे, 57, यानी 5 बंदे मैंने हटा दिए जो उस दिन नहीं आए थे। तो यार ऐसे है ना जो एक्चुअल डेटा मैनिपुलेशन होती है ना पावर क्वेरी में होगी, यहाँ तो बस दिखावा है, मतलब कवर कर दिया। ऐसे क्या होता है, आपके पास पूरी लिस्ट है, आपने ऊपर के बंदे देखने हैं, तो दो तरीके हैं, नीचे हाथ रख के ऊपर का देख लो, वो क्या होता है, वो होता है powerbi में। और दूसरा तरीका क्या है, लिस्ट यहाँ से काट दो, दो लिस्ट बना दिया, नीचे का हिस्सा ही काट दिया, अब ऊपर का हिस्सा ही आपके पास, तो उतना ही दिखेगा आपको, सिर्फ ऊपर ऊपर का दिखेगा, नीचे का तो काट के हटा दिया आपने। तो यार ये measure वगैरह और पावर क्वेरी का थोड़ा यूज़ साथ साथ आ रहा है। टॉपिक तो measure का ही था, पावर क्वेरी पे अलग से भी उसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स या एडवांस पावर क्वेरी कह लीजिए, वो देख लेंगे बाद की वीडियो में किसी में, ठीक है।